दोस्तों शर्ट बनाने के लिए अपने पास ये इस जगह से पौन मीटर कपड़ा है, यहाँ पे इसकी थर्टी इंच लेंथ है और यहाँ पे इस पन्ने की चौड़ाई अच्छी है। यहाँ पे ये डेढ़ मीटर का पन्ना है, इस जगह से ये डबल फोल्ड है और डबल फोल्ड होने पे यहाँ पे आ रही है ट्वेंटी एट इंच। तो टोटल छप्पन इंच इसकी यहाँ से चौड़ाई होगी पन्ने की। इधर से जब हम इसको खोल देंगे तो यहाँ पे छप्पन इंच इसकी चौड़ाई है। तो इससे अपनी यहाँ पे जो फ्रंट वाला पार्ट यहाँ से निकल जाएगा और उसके बाद में बैक वाला पार्ट इसके आगे से निकल जाएगा। तो यहाँ पे अपने पास जो पैंट का जो पन्ना होता है उतना ही पन्ना इसमें यहाँ पे ये जो कपड़ा है इसके अंदर है। तो हमें यहाँ पे इसकी कटिंग करते वक्त ये ध्यान रखना है, ये जो भी इसमें प्रिंट है ये इस तरीके से यहाँ पे खड़ा रहेगा, कमर इसमें यहाँ पे बनेगी और उसके बाद में यहाँ पे मोरी रहेगी इसमें। तो इस तरीके से बिल्कुल बराबर जमा रखा आयरन करके। अब इसका मेज़रमेंट बता देता हूँ मैं आपको। मेज़रमेंट में लेंथ इसकी है अट्ठारह इंच, कमर यहाँ पे है इसकी थर्टी फाइव, यहाँ पे जो हिप है हिप यहाँ पे है चालीस इंच, थाई इसकी ट्वेंटी थ्री और मोरी यहाँ पे है उन्नीस इंच और यहाँ पे जो लांग होती है क्रॉच एरिया, तो क्रॉच एरिया का मैंने नाप लिया है वो यहाँ पे है ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पे मैं वो नाप भी लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इंची टेप को यहाँ पे रख के और एक निशान यहाँ पे ऊपर एक सीधा निशान लगाएंगे। अब दोस्तों इसमें केवल अपने पास अगर लेंथ इसमें बढ़ा दें हम, जैसे Capri की लेंथ होती है यहाँ पे 26 इंच और 27 इंच यहाँ तक लेंथ होती है, अगर हम इसकी लेंथ बढ़ा देंगे तो ये यहाँ पे short की जगह Capri बन जाएगी। तो हमें यहाँ पे लेंथ कम ही रखनी है, इसीलिए हम यहाँ पे short बना रहे हैं। अगर लेंथ बढ़ा देंगे तो ये यहाँ पे Capri बन जाएगी। यहाँ पे दोस्तों मैंने इंची टेप को यहाँ से मिला के रखा हुआ है और इसके बाद यहाँ पे हमें जो क्रॉच एरिया है, क्रॉच एरिया यहाँ पे है तेईस इंच, तो तेईस इंच हम यहाँ पे जो मैंने बॉडी में से मेजरमेंट लिया वो है। तो उसके बाद में हमें यहाँ पे एक इंच की लूजिंग देनी है, क्योंकि यहाँ पे जो पैंट बनती है, जेंट्स पैंट जो बनती है उसके अंदर तो जो हमने नाप लिया वही का वही हम यहाँ पे क्रॉच एरिया रखते हैं। लेकिन अब अपने पास जो ये यहाँ पे Capri है, Capri के अंदर हम यहाँ पे क्रॉच एरिया एक इंच प्लस कर लेते हैं। तो इसमें हम 24 इंच के हिसाब से यहाँ पे क्रॉच एरिया रखेंगे। तो 24 का हमें यहाँ पे हाफ करना होगा, तो 24 का हाफ यहाँ पे होएगा 12 इंच। तो 12 इंच से हमें यहाँ पे 2 इंच माइनस करना है। 2 इंच हम माइनस इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो गोलाई होती है, गोलाई में से भी वहाँ पे अपना प्लस हो जाता है। उसके अलावा यहाँ पे जो इलास्टिक लग रही है, इलास्टिक भी अपनी यहाँ पे बढ़ती हुई लगेगी। तो उसमें अपना जो क्रॉच एरिया है, क्रॉच एरिया वहाँ पे अपना जब हम नापेंगे उसको तो वहाँ पे 24 इंच रेडी आएगा फ्रंट और बैक वाला दोनों मिला के। तो मैं आपको जब वो Capri बना दूंगा तब आपको क्रॉच एरिया भी नाप के बता दूंगा। तो अभी हम यहाँ से इसको 2 इंच माइनस करेंगे। ये 2 इंच हमने माइनस करने पे यहाँ पे लगाया 10 इंच पे निशान, तो इस निशान को हम सीधा मिला लेते हैं। ये 10 इंच पे हमने निशान लगा दिया और इसके बाद में हमें यहाँ पे इसकी लंबाई रखनी है 18 इंच। तो 18 में से हम यहाँ पे 1 इंच माइनस करेंगे क्योंकि यहाँ पे इलास्टिक हमें बढ़ती हुई लगानी है। तो उधर से यहाँ पे जो 1.5 इंच इलास्टिक लगेगी तो उसमें अपनी ये 1 इंच जो लेंथ हम कम कर रहे हैं वो यहाँ पे कवर हो जाएगी। तो 1 इंच माइनस करने पे यहाँ पे आएगा 17 इंच, तो ये 17 इंच पे निशान लगाएंगे। अब इसके बाद हमें यहाँ पे 1.5 इंच प्लस करके एक निशान लगाना है, तो ये 18.5 इंच पे लगाएंगे। अब यहाँ पे हम फोल्डिंग जो रेडीमेड में आती है उसी तरीके से करेंगे, तो इसीलिए हम यहाँ पे 1.5 इंच ही प्लस कर रहे हैं। वैसे हमें अगर वैसे फोल्डिंग करनी होती है तो हम यहाँ पे 2.5 इंच एक्स्ट्रा लेते हैं कपड़ा।
अब यहाँ पे नाप लिख देता हूँ मैं, ये लंबाई यहाँ पे है अट्ठारह इंच इसकी, और इसकी जो यहाँ पे इस जगह से जो मोरी है वो यहाँ पे हमें रखनी है उन्नीस इंच, और उसके अलावा कमर यहाँ पे रखनी है थर्टी फाइव इंच, हिप यहाँ पे है चालीस इंच, और यहाँ पे जो थाई का नाप लिया हमने, थाई का नाप यहाँ पे लिया तेईस इंच, और उसके बाद में यहाँ पे जो क्रोच एरिया है, क्रोच एरिया का भी नाप मैंने यहाँ पे तेईस लिया था, लेकिन यहाँ पे एक इंच हमने क्रोच एरिया में प्लस करा था, तो उसका हमने यहाँ पे चौबीस इंच पे निशान लगा दिया। तो ये निशान तो अपन ने लगा लिया है। अब इसके बाद में हमें यहाँ पे इस जगह से ये जो शेपर है अपने पास, इस शेपर को हमें यहाँ पे रखना है और ये इस जगह से हल्का सा इसको सीधा ही लगाएंगे निशान को। वैसे जो जेंट्स पैंट बनती है उसमें हम यहाँ पे ये इस जगह से ऐसे गोलाई में यहाँ से इस तरीके से निशान लगाते हैं, लगभग यहाँ से आधा इंच इधर से थोड़ा तिरछा दबाते हैं, क्योंकि वहाँ पे ऊपर की साइड में बेल्ट लगता है इसीलिए हम वहाँ से तिरछा लेते हैं, लेकिन यहाँ पे हम इलास्टिक लगाएंगे इसलिए मैंने यहाँ पे इसको बिल्कुल सीधा मिलाया। अब हमें यहाँ पे इस जगह से जो ये हिप है, तो हिप का हमें यहाँ पे चौथा भाग करना होगा, तो हिप का चौथा भाग होगा यहाँ पे जो हिप है चालीस, चालीस का चौथा भाग होगा यहाँ पे दस इंच, तो ये यहाँ पे दस इंच पे निशान लगाएंगे। और उसके बाद में हमें यहाँ पे एक इंच की लूजिंग देनी है, तो यहाँ से एक इंच की लूजिंग का निशान लगाएंगे। अब इसके बाद हमें यहाँ पे जो इसका थाई का निशान है, तो थाई का निशान लगाना है। वैसे हम यहाँ पे जो जेंट्स पैंट बनाते हैं, तो जेंट्स पैंट में हम यहाँ पे जो एक इंच की जो मैंने लूजिंग दी है, वहाँ पे हम ये आधा इंच की लूजिंग देते हैं। और ये जो थाई है, थाई यहाँ पे नाप लेते हैं हम इस जगह से तेईस का हाफ करते हैं, क्योंकि ये यहाँ पे इस जगह आके डबल रहता है कपड़ा फ्रंट और बैक वाला, और यहाँ पे फोर फोल्ड रहता है कपड़ा पूरा आगे पीछे, तो इसीलिए हम यहाँ पे चौथा भाग करते हैं। यहाँ पे आकर हम जो पाँव वाला हिस्सा है उसमें हम हाफ करते हैं, तो यहाँ पे हाफ करके हम इस जगह से ये साढ़े ग्यारह पे निशान लगाते हैं। वैसे ये Capri है तो इसमें हमने लूजिंग देने के लिए ये इस जगह से एक इंच की लूजिंग दी है, और उसके बाद में यहाँ से हमें इस जगह से एक्स्ट्रा लूज़ रखना होता है, तो इसके लिए हम यहाँ पे ये इस जगह से एक इंच की लूजिंग देंगे, तो ये आएगा बारह इंच पे निशान। तो इसको एक फोल्डिंग ऐसे कर लेते हैं। यहाँ पे इसका ये बीस सेंटर निकलेगा इस Capri का, ये छः इंच पे बीस सेंटर आ गया। अब यहाँ से हमें इधर से ये यहाँ पे नापना है इस निशान को, तो यहाँ पे आएगा ये पौने सात इंच पे, तो इसको नीचे ले जाके ये पौने सात इंच पे निशान लगाना है। अब यहाँ पे जो ये मोरी है, मोरी में से हमें यहाँ पे एक इंच माइनस करना होगा। इसमें एक इंच माइनस हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि फ्रंट वाला हिस्सा हमेशा कम होता है, इसीलिए हम यहाँ से एक इंच माइनस करेंगे। और वही हम यहाँ पे जो बैक वाला पार्ट कट करेंगे उसमें ढाई से तीन इंच हम यहाँ पे एक्स्ट्रा कट करेंगे फ्रंट वाले हिस्से से। तो इस जगह से एक इंच माइनस करने पे आएगा अट्ठारह, और अट्ठारह का हमें हाफ़ करना है, तो अट्ठारह का हाफ़ यहाँ पे होएगा नौ इंच। तो नौ इंच पे हम इंची टेप को ऐसे फोल्ड करके रखेंगे, ये इधर से नौ इंच है तो यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड करके और इस इंची टेप को यहाँ पे रखेंगे और ऐसे रख के यहाँ पे खोल लेंगे। तो ये निशान यहाँ पे आ रहा है साढ़े चार इंच पे, तो ये यहाँ से ये निशान लगा देंगे और ये इधर से नौ इंच पे ये निशान लगा देंगे। अब इसके बाद हमें यहाँ पे ये जो मैंने बीच में निशान लगा रखा है, इस निशान को हमें बिल्कुल सीधा ऊपर की तरफ मिलाना है।
ये हमने ऊपर की तरफ सीधा मिला दिया। और यहाँ पे अब हमें ये जो दो निशान लगाने हैं इधर इधर, इसके लिए हमें शेपर चाहिए। तो यहाँ पे शेपर के अंदर ये जो गोलाई है इसको ऐसे पलटी लगाएंगे और यहाँ से हमें इधर से इसको मिलाना है, ऐसे निशान लगा देंगे और इसको सीधा मिला देंगे। तो ये निशान लगा दिया हमने। और फिर उसके बाद में इसको ऐसे घुमा के और एक निशान, ये जो हमने यहाँ पे थाई वाला निशान लगा रखा है उस निशान से मिला के और ये निशान लगाना है। अब ये निशान लगा दिया हमने। अब यहाँ पे ये इधर से गोलाई दे देते हैं। इसके बीच में से लगभग ये पौन इंच का गैप होता है यहाँ से, और यहाँ से ये जो कोना है यहाँ से लगभग पौन इंच का गैप होता है और यहीं से ये यहाँ पे ये गोलाई बन जाती है। अब इसके बाद में हमें यहाँ पे फ्रंट वाला हिस्सा डाउन उतारना होता है। तो फ्रंट वाला हिस्सा ये एक इंच डाउन उतारेंगे, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये एक इंच डाउन में निशान लगा दिया। अब अपने पास ये जो शेपर है, इस शेपर में ये जो गोलाई है, ये गोलाई अपनी यहाँ पे मिलके रहेगी और ये हिस्सा यहाँ पे मिलके रहेगा। अब यहाँ पे दोस्तों ये इस जगह से मैंने डाउन इसीलिए उतारा है क्योंकि फ्रंट वाला हिस्सा हमेशा यहाँ से डाउन होता है और बैक वाला हिस्से में हिप काफ़ी हैवी होते हैं, इसीलिए हम यहाँ पे बैक वाला हिस्सा इधर से एक इंच कम किया है तो बैक वाला हिस्सा हम यहाँ से इस जगह से एक इंच ऊपर रखेंगे तो टोटल फ्रंट वाले हिस्से से दो इंच बैक वाला हिस्सा ऊपर रहेगा। अब यहाँ पे जो मैंने ये निशान लगा रखे हैं, इधर इधर से निशान निशान पे कटिंग कर लेते हैं, इस साइड वाले हिस्से को हम नहीं कट करेंगे। अब इधर दोस्तों मैंने निशान निशान पे कटिंग कर ली है। अब इसके बाद में दोस्तों इसको हम इस तरीके से रखेंगे। वैसे दोस्तों अगर इसमें ये प्रिंट नहीं होता, ये इस तरीके से इसमें ये प्रिंट नहीं होता, तो हम इसकी ये इस जगह से इसको ऐसे घुमा के और ऐसे रखते और यहाँ पे हम इस तरीके से इधर से ये कटिंग कर लेते हैं। लेकिन अब यहाँ पे ये प्रिंट ऐसा है, अगर हम इसकी उधर से कटिंग करेंगे तो ये यहाँ पे प्रिंट उल्टा दिखेगा, तो इसीलिए हम यहाँ पे इसको इस जगह से ऐसे रखेंगे और उसके बाद में यहाँ से थोड़ा बहुत जो जोड़ लगेगा उस जोड़ को हम यहाँ पे लगा के और यहाँ पे इस जगह से थोड़ा सा क्रोच एरिया में जोड़ आएगा, लेकिन वहाँ से हम इसमें जोड़ लगा के ही इसकी कटिंग करेंगे। तो ये जो भी निशान है इनको आगे मिला लेते हैं। मैंने ये निशान आगे बढ़ा लिए। अब इसके बाद में हमें यहाँ पे इस जगह से स्केल को ऐसे रखना है और एक सीधा निशान लगाना है यहाँ तक। तो ये निशान मैंने लगा दिया है। अब इसके बाद हमें यहाँ पे बैक वाला हिस्सा फ्रंट वाले हिस्से से दो इंच ऊपर रखना है। ये यहाँ से फ्रंट वाला हिस्सा डाउन उतरा हुआ है तो यहाँ से दो इंच ऊपर रखेंगे। और उसके बाद में अपने पास ये जो शेपर है, इस शेपर को हमें इस तरीके से गोलाई में रख के और ये यहाँ पे निशान लगा देना है। अब यहाँ पे ये निशान मैंने लगा दिया है। उसके बाद में हमें यहाँ पे ये इस जगह से ये तीन इंच पे रखना है इंची टेप को। ये यहाँ पे कोना जो बन रहा है यहाँ से तीन इंच पे रख के और यहाँ पे ये निशान यहाँ पे लगाना था, लेकिन यहाँ पे कपड़ा कम है इसीलिए हम यहाँ पे पहले जोड़ लगा लेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पे ये गोलाई वाला निशान लगाएंगे। और ये जोड़ हम इधर से ये जो कपड़ा है इस कपड़े में से यहाँ पे लगा देंगे ये जोड़। तो यहाँ से इसको पिन से लॉक कर देते हैं ताकि ये कपड़ा हिले नहीं यहाँ से।
ये यहाँ पे मैंने कपड़ा कट कर लिया है और इससे हम यहाँ पे इस जगह से जोड़ लगा देते हैं। तो इधर मैंने ये जो जोड़ है, इस जोड़ के अंदर यहाँ पे इंटरलॉक लगा दी है और इधर की साइड में किनार थी तो इस जोड़ को मैंने यहाँ पे चिरवा कर दिया है। ये यहाँ पे बाहर की साइड में इस तरीके से बहुत कम दिखेगा, यहाँ पे जोड़ लगेगा भी नहीं कि यहाँ पे लगा हुआ है बाहर की साइड में। अब इधर से हम इस जोड़ को इस तरीके से ऐसे रख देते हैं और उसके बाद में ये यहाँ पे जो निशान है, इस निशान को आगे बढ़ा देते हैं। मैंने ये यहाँ पे निशान आगे बढ़ा दिए हैं। वैसे अगर ये बड़ी साइज़ में Capri हो, जैसे यहाँ पे अड़तीस या चालीस कमर हो, तो यहाँ पे ये जो निशान है, हम यहाँ पे ये निशान साढ़े तीन इंच पे रखते हैं। इस जगह से इंची टेप को, ये यहाँ पे जो कोना बन रहा है, यहाँ से साढ़े तीन से पौने चार और चार इंच तक भी हम यहाँ पे इसको रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ये कमर की साइज़ ज़्यादा नहीं है, थर्टी फाइव बहुत ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे ये तीन इंच पे मिला के रखेंगे और ये इधर से ये निशान लगाएंगे। और उसके बाद हमें यहाँ से इधर से नीचे लाके और ये लगाना है ढाई इंच पे निशान। ये जो फ्रंट वाला हिस्सा है, इससे ढाई इंच पे मिला के रखना है और इधर से ये निशान लगा के और ये निशान नीचे की साइड में और लगा देते हैं। अब हमें यहाँ पे इधर से ये गोलाई देनी है, तो ये यहाँ से मैंने ये पौन इंच पे ये गैप रखा था। अब यहाँ पे पौन का डबल करेंगे तो यहाँ पे पौन का डबल होगा डेढ़ इंच, तो यहाँ से ये डेढ़ इंच के गैप में ये निशान लगेगा। ये इधर से ये कोना जो बन रहा है, यहाँ से डेढ़ इंच के गैप में यहाँ पे निशान लगा दिया हमने क्रॉस में, और ये इधर से ऐसे ये ऐसे निशान को मिला देते हैं। अब यहाँ पे ये जो गोलाई है, इस गोलाई गोलाई पे जो मैंने निशान लगाया, इस गोलाई पे ही हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है जब हम इसको बनाएंगे। तो अब इसके बाद हमें यहाँ पे इधर से ये जो निशान है, इस निशान को और ये जो ढाई इंच पे मैंने निशान लगाया, इस निशान को मिला देते हैं। और इन फ्यूचर अगर इसको यूज़ करना हो तो उसके लिए भी मार्जिन रखेंगे। तो यहाँ पे ये शेपर की चौड़ाई डेढ़ इंच है, तो उतना ही गैप में यहाँ पे ये शेपर को मिला के रखना है और डेढ़ इंच का गैप रखेंगे। तो डेढ़ इंच का मार्जिन हमने रखा है। इन फ्यूचर अगर ये श्रिंक भी हो जाए तो वहाँ से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक इंच का गैप यहाँ से रखेंगे। अभी तो वैसे सिलाई हमें यहीं पे लगानी है, लेकिन यहाँ से अगर इसको हिप से लूज़ करना हो तो यहाँ पे भी मार्जिन रख देते हैं। अब हमें यहाँ पे ये जो मैंने निशान लगा रखा है, निशान निशान पे कटिंग करनी है और इधर से जो मैंने कटिंग नहीं करी थी तो उसी निशान के ऊपर यहाँ पे कटिंग कर लेनी है। इधर मैंने दोस्तों निशान निशान पे इसकी कटिंग कर ली है। ऊपर की साइड में जो ग्रिप लगाना है उसके लिए कपड़े की कटिंग करनी होगी। तो ये यहाँ से जो बचा हुआ कपड़ा है इसको हम एक फोल्डिंग और कर लेते हैं और यहाँ से साढ़े चार इंच की चौड़ाई में इधर से हमें यहाँ पे दो पट्टियाँ कट करनी है। तो ये दो पट्टियाँ मैंने यहाँ से कट कर ली है। ये यहाँ पे फ्रंट बैक में आराम से लग जाएगी इसके अंदर। और उसके अलावा हमें यहाँ पे इस जगह से दो पट्टियाँ और कट करनी है। वो हमें यहाँ पे ये जो पॉकेट बनाएंगे, पॉकेट हमें दूसरे कपड़े से बनानी है क्योंकि यहाँ पे ये कपड़ा बहुत कम है। ये यहाँ पे कपड़ा ख़त्म हो गया। अगर अपने पास यही कपड़ा होता तो हम उसी से यहाँ पे पॉकेट बनाते और ये पट्टी जो अब मैं कट कर रहा हूँ तो उसे हमें कट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन यहाँ पे अपने पास कपड़ा कम है तो इसीलिए हम यहाँ से ये पट्टी लगा देंगे।
पॉकेट के जो दूसरा कपड़ा रहेगा उसके अंदर, ताकि बाहर की साइड से जो दूसरा कपड़ा हम लगाएंगे वो बाहर की साइड दिखे नहीं। अब अपने पास पॉकेट बनाने के लिए ये कपड़ा है, इससे हमें यहाँ पे पॉकेट बनानी है और यहाँ पे इसकी चौड़ाई हमें इधर से रखनी है लगभग साढ़े सात इंच। तो ये यहाँ पे साढ़े सात इंच पे ही फोल्ड है और ये नीचे से एक बार इसको सीधा कट कर लेते हैं और इसको हम इधर से ऐसे रख लेते हैं और इसकी इधर से इसको डीप रखना है यहाँ पे तेरह इंच। तो यहाँ पे ये इधर से तेरह इंच पे मिला के रखेंगे, ये नीचे वाला हिस्सा यहीं पे मिलेगा और यहाँ से इसकी चौड़ाई रखनी है सात इंच। तो ये यहाँ पे सात इंच मिल रही है। आधा इंच यहाँ से मैंने एक्स्ट्रा रखा है ताकि कपड़ा कम नहीं पड़े। तो यहाँ पे हम इस जगह से पास पास में इसकी कटिंग करेंगे, लेकिन यहाँ से ऊपर की साइड से हमें एक इंच डाउन पे ये एक निशान यहाँ पे लगाना है और यहाँ से एक लगाना है हमें साढ़े पाँच इंच के गैप में, ये एक निशान यहाँ पे लगाएंगे। तो ये जो मैंने निशान लगाया ये साढ़े पाँच इंच यहाँ से पॉकेट ओपन होएगी। तो यहाँ से अपना इस जगह से दो जिप भी लगानी है हमें। तो अब हमें यहाँ पे इसके पास पास में कटिंग करनी है और यहाँ पे दो कट लगा देना है। तो इधर से मैंने इसकी कटिंग कर ली है और यहाँ पे इस जगह से कट भी लगा दिया है। और ये जो मैंने यहाँ पे पट्टियाँ कट करी हुई है इधर से पॉकेट में लगाने के लिए, तो ये जो पट्टियाँ है ये यहाँ पे इसके ऊपर ऐसे चिपका देंगे ताकि बाहर की साइड में ये इस जगह से जब हम यहाँ पे जिप ओपन करेंगे तो ये यहाँ से कपड़ा दिखे नहीं, क्योंकि ये यहाँ पे दूसरा कपड़ा है तो ये काफ़ी गंदा दिखेगा अंदर की साइड।
तो दोस्तों इस short की मैंने स्टिचिंग का एक सेकंड पार्ट बना रखा है। ये video काफ़ी लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने एक सेकंड पार्ट बना रखा है। उसकी स्टिचिंग का मैं जब वो video अपलोड कर दूंगा तो उसका लिंक मैं आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और उसके अलावा इस video के एंड स्क्रीन पर भी वो video लगा दूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया तो इस video को आप लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मैंने अपने चैनल पर playlist भी बना रखी है, चैनल पर नए हो तो playlist भी जाके चेक कर सकते हैं। video आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। video देखने के लिए thank you.